इस नागपुर के विधान से नहीं चला सकते। आप जिस कुर्सी में बैठे हैं वो देश के संविधान की वजह से बैठे हैं और आपको देश का संविधान मानना पड़ेगा, नागपुर का विधान अब आपको भूलना पड़ेगा। देखिए, समाजवादी पार्टी का बहुत दिनों से ये मानना रहा है कि महिलाओं को बराबर लाने के लिए, महिलाओं को से कंधे से कंधा मिलाकर चलने के लिए इस देश को महिला आरक्षण की जरूरत है। लेकिन महिला आरक्षण किस आधार पे दिया जा रहा है? क्या उसमें पिछड़ी जातियों की महिलाओं के लिए, दलित समाज की महिलाओं की भी तरक्की के लिए आरक्षण है उस 33% में या नहीं है? ये एक बड़ा सवाल है, क्योंकि जो गरीब तबके की महिलाएं हैं, जो शोषित पीड़ित समाज की महिलाएं हैं, वो भी मुख्य धारा में आएं, देश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर के चलें। इसलिए जरूरी है कि उस 33% आरक्षण में पिछड़े, दलित और जो एस सी, एस टी समाज की महिलाएं हैं उनको कितना मिल रहा है।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।